हाल ही में बिहार राज्य में एक महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाक्रम के तहत बीजेपी और जदयू के गठबंधन की सरकार गिर चुकी है तथा अब एक नई सरकार नीतीश कुमार के नेतृत्व में बनी है। नई सरकार में कौन-कौन कैबिनेट मिनिस्टर बनाए गए हैं तथा उनको कौन से विभाग दिए गए हैं, संपूर्ण जानकारी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। साथ ही हम इसमें यह भी जानेंगे कि बिहार विधानसभा में कुल कितने सदस्य हैं तथा उनमें से कितने सदस्यों को मंत्री बनाया जा सकता है। मैं संजय कुमार गुप्त आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। चलिए तो शुरू करते हैं। Bihar Cabinet expansion आठवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ लेने के पांच दिन बाद बिहार के CM नीतीश कुमार ने आज 16 अगस्त को अपने कैबिनेट का विस्तार किया है। इसके पहले कैबिनेट में सिर्फ दो ही सदस्य थे। आपको बता देना चाहेंगे कि बिहार में 10 अगस्त 2022 को नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी और वे आठवीं बार मुख्यमंत्री पद संभाल रहे हैं। उनके साथ तेजस्वी यादव ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। नीतीश कुमार आठवीं बार मुख्यमंत्री बने हैं बिहार राज्य के। शपथ लेने के पांच दिन बाद 16 अगस्त 2022 को कैबिनेट का विस्तार किया गया है। राजभवन में 31 मंत्रियों को शपथ दिलाई गई है। किस मंत्री को कौन सा विभाग मिला है, यह पूरी लिस्ट बताने के पहले हम आपको बताए देते हैं नई सरकार में कौन-कौन से दल शामिल हैं। राष्ट्रीय जनता दल के सबसे अधिक 16 विधायकों को मंत्री बनाया गया है। इसके अलावा जदयू के 11 सदस्यों को मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। कांग्रेस के दो सदस्यों और एच ए एम यानी हम के एक विधायक को मंत्री बनाया गया है। इसके अतिरिक्त एक निर्दलीय प्रत्याशी सुमित कुमार को भी कैबिनेट में शामिल किया गया है। इन सभी को मंत्रालय अलॉट कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गृह मंत्रालय अपने पास रखा है। दूसरी ओर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को स्वास्थ्य विभाग प्रदान किया गया है। लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग सौंपा गया है। बिहार कैबिनेट के मंत्रियों की पूरी लिस्ट और आवंटित मंत्रालय इस प्रकार हैं। आप देख पा रहे हैं यह लिस्ट पूरी है। इसे हम जूम करके आपको एक एक मंत्री के विभागों के बारे में बताए देते हैं। यह वीडियो आगामी बिहार से संबंधित प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण है। Bihar Cabinet के मंत्रियों की पूरी लिस्ट और आवंटित मंत्रालय। श्री नीतीश कुमार मुख्यमंत्री और इनके पास कैबिनेट के विभाग हैं सामान्य प्रशासन विभाग, गृह विभाग, मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग, निगरानी विभाग, निर्वाचन विभाग और ऐसे सभी विभाग जो किसी अन्य को आवंटित नहीं किए गए हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव को उप मुख्यमंत्री बनाया गया है।
इनको स्वास्थ्य विभाग, पथ निर्माण विभाग, नगर विकास एवं आवास विभाग तथा ग्रामीण कार्य विभाग सौंपे गए हैं। विजय कुमार चौधरी को वित्त विभाग, वाणिज्य कर विभाग और संसदीय कार्य विभाग दिया गया है। विजेंद्र प्रसाद यादव को दो विभाग सौंपे गए हैं, एक ऊर्जा विभाग और दूसरा योजना एवं विकास विभाग। आलोक कुमार मेहता को राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग सौंपा गया है। तेज प्रताप यादव को मिले हैं पर्यावरण विभाग, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। मोहम्मद आफाक आलम को पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग सौंपा गया है। अशोक चौधरी को भवन निर्माण विभाग दिया गया है। श्रवण कुमार ग्रामीण विकास विभाग, सुरेंद्र प्रसाद यादव सहकारिता विभाग, डॉक्टर रामानंद यादव खान एवं भूतत्व विभाग, श्रीमती लेसी सिंह खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्रालय, मदन साहनी को समाज कल्याण विभाग सौंपा गया है। कुमार सर्वजीत को पर्यटन विभाग दिया गया है। ललित कुमार यादव को लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग मिला है। संतोष कुमार सुमन को अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग सौंपा गया है। संजय कुमार झा को जल संसाधन के साथ सूचना एवं जल संपर्क मंत्रालय का कार्यभार सौंपा गया है। श्रीमती शीला कुमारी परिवहन मंत्रालय सौंपा गया है। समीर कुमार महासेठ उद्योग मंत्रालय दिया गया है। चंद्रशेखर शिक्षा मंत्रालय, सुमित कुमार सिंह को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय सौंपा गया है। सुनील कुमार को मत्स्य निषेध उत्पादन एवं निबंधन विभाग सौंपा गया है। श्रीमती अनीता देवी को पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग दिया गया है। जितेंद्र कुमार राय को कला संस्कृति एवं युवा कल्याण मंत्रालय प्रदान किया गया है। जयंत राज्य को लघु जल संसाधन मंत्रालय सौंपा गया है। सुधाकर सिंह को कृषि मंत्रालय दिया गया है। मोहम्मद जमा खान को अल्पसंख्यक कल्याण विभाग सौंपा गया है। मुरारी प्रसाद गौतम पंचायती राज विभाग, कार्तिक कुमार विधि विभाग, समीर अहमद गन्ना उद्योग विभाग, शहनवाज आपदा प्रबंधन विभाग, सुरेंद्र राम श्रम संसाधन विभाग सौंपा गया है। मोहम्मद इसराइल मंसूरी को सूचना प्रौद्योगिकी विभाग सौंपा गया है। इस प्रकार मंत्रिमंडल में मुख्यमंत्री सहित कुल 33 मंत्री शपथ ले चुके हैं। कुल मिलाकर बिहार में अधिकतम कितने मंत्री सरकार में बन सकते हैं, आप इस प्रश्न का उत्तर हमें दें। इस प्रश्न का उत्तर हम इसी वीडियो में आगे देने वाले हैं। उसके पहले आपको बताए देते हैं 31 मंत्री और उनके दल कौन-कौन से हैं, यह लिस्ट आप इसे देख सकते हैं। सभी बनाए गए मंत्री और उनके विभाग आपके साथ शेयर कर रहे हैं।
एक प्रश्न, बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है और अधिकतम कितने सदस्यों को मंत्री बनाया जा सकता है? तो इसका उत्तर है, बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या 243 है। वर्तमान में बिहार में सत्रहवीं विधानसभा चल रही है। यह महत्वपूर्ण आंकड़ा है। बिहार में कैबिनेट में अधिकतम 36 मंत्री पद दिए जा सकते हैं। भारतीय संविधान में इस बात का उल्लेख है कि राज्यों में विधानसभा सदस्य की संख्या का अधिकतम 15 प्रतिशत सदस्य ही मंत्री बनाए जा सकते हैं। इस तरह बिहार विधानसभा में कुल 36 मंत्री अधिकतम बनाए जा सकते हैं और अभी वर्तमान में कुल मिलाकर 33 मंत्री बनाए जा चुके हैं। इस तरह अभी भी तीन मंत्री और बनाए जा सकते हैं और आगे विस्तार की संभावना बन सकती है। तो दोस्तों, यह था एक महत्वपूर्ण वीडियो। आशा है आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यह उपयोगी होगा। आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे नए वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार, जय हिंद।